नमस्ते, simply cook में आपका स्वागत है। आज एक और रेसिपी मैं आपके साथ शेयर करने आई हूँ। आज मैं बनाऊंगी भोला माछ बैंगन और बड़ी के साथ। इस फिश को भोला माछ कहा जाता है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। पहले मैंने यहाँ पर जो फिश को मैरिनेट किया है हल्दी, नमक और थोड़े से नींबू के रस से। नींबू का रस मैं इसलिए ऐड करती हूँ जिससे कि ये फिश में जो एक बैड स्मेल है वो हट जाए, इसलिए मैं नींबू के रस से इसे मैरिनेट करके पाँच से दस मिनट के लिए रख लेती हूँ। उसके बाद मैं इस फिश को फ्राई कर लूँगी, दोनों तरफ से अच्छे तरीके से मैं फ्राई कर लूँगी। यहाँ पर देखिए फिश को मैंने फ्राई कर लिया है। मैं बहुत जल्दी जल्दी बता रही हूँ क्योंकि नहीं तो बहुत ज़्यादा टाइम लग जाता है वीडियो में, इसलिए मैं शॉर्ट करके आपको दिखा रही हूँ। उसी तेल में, जिस तेल में मैंने फ़िश को फ्राई किया है, उसी तेल में जो बड़ी है उसको मैं फ्राई कर लूँगी। बहुत ज़्यादा फ्राई नहीं करना है, जैसे ही थोड़ा सा हल्का लाल होता है उसको आप अलग से निकाल लीजिए। उसके बाद दो सूखी लाल मिर्च और करीबन हाफ टी स्पून हम यहाँ पर ज़ीरा ऐड करेंगे। इसको थोड़ा सा हल्का सा भूनने देंगे। जैसे ही ये थोड़ा सा हल्का सा फ्राई हो जाएगा उसके बाद हमने जो पहले से बैंगन को कट कर लिया है, थोड़े बड़े साइज में बैंगन को कट करना होगा क्यों नहीं तो ये बैंगन जो है बहुत ज़्यादा गल जाता है, इसीलिए हम थोड़ा सा बड़ा साइज में इसको कट कर लेंगे। करके हम थोड़ा सा हल्का सा इसको फ्राई कर लेंगे। बहुत ज़्यादा फ्राई नहीं करना है बैंगन को, हल्का सा हम इसे फ्राई कर लेंगे। बहुत इजी और बहुत ही जल्दी बन जाता है ये। देखिए बैंगन जो है अच्छे से फ्राई हो चुके हैं। बहुत ज़्यादा हमने फ्राई नहीं किया है, बस थोड़ा सा हल्का सा हमने यहाँ पर एक दो मिनट के लिए इसे भून लिया है। अब हम इसमें एक एक करके मसाले जो है वो ऐड करेंगे। और मसाले में भी बहुत ज़्यादा मैं मसाले नहीं दूंगी, थोड़े कम मसाले में ही मैं इसको बनाऊंगी। एक टीस्पून हमने यहाँ पर ज़ीरा पाउडर ऐड किया है। एक टीस्पून अब हम हल्दी पाउडर इसमें ऐड करेंगे और नमक स्वाद अनुसार। देखिए हमको थोड़ा सा इसे मिक्स कर लेना है अच्छे से। देखिए ये अच्छे से मिक्स हो चुका है। अब हम इसमें हरी मिर्च जो है हमने बीच से कट कर लिया है हरी मिर्च को, वो हम इसमें ऐड कर देंगे। ऐड करके जस्ट थर्टी सेकेंड के लिए हमें थोड़े ये मसाले के साथ इसे थोड़ा सा भूनना है। उसके बाद हम इसमें पानी ऐड कर देंगे, करीबन एक कप पानी हम इसमें ऐड कर लेंगे।
अब हम इसको ढक देंगे, करीबन छः छः से सात मिनट के लिए इसे ढक देंगे, जिससे कि ये जो है अच्छे से बॉईल हो जाए मसाले के साथ, ये जो अच्छे से बॉइल्ड हो जाए। पाँच से छः सात मिनट के लिए हम इसको ढक देंगे। ढकने के बाद अब देखिए हमने इसमें जो बड़ी हमने तल के रखा है वो हमने इसमें ऐड कर लिया है, क्योंकि ये खरीदा हुआ बड़ी नहीं है, घर में ही ये जो होममेड बड़ी है, तो इसलिए इसको थोड़ा टाइम लगता है पकने में, इसलिए हम थोड़ा पहले ही इस बड़ी को दे देंगे। दे के हमको फिर पाँच मिनट के लिए ढकना है, उसके बाद ही हम Fish को ऐड करेंगे। यहाँ पर मैं यहाँ पर पाँच मिनट के बाद ही Fish को ऐड कर रही हूँ। ऐड करने के बाद फिर हमें दो से तीन मिनट के लिए इसे लो फ्लेम में ढक के थोड़ा सा पका लेना है। अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक, शेयर और कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और अगर मेरे चैनल को आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, जिससे कि आपको आने वाले वीडियोस के नोटिफिकेशंस मिल सके। देखिए यहाँ पर जो है ये सब्जी बिल्कुल रेडी हो चुकी है। आज का वीडियो बस यही तक। नेक्स्ट वीडियो लेके मैं बहुत जल्द आपसे मिलूंगी। तब तक।